हे गाइस Assalamualaikum। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे चावल की बोरी जो आपके घर में आती है प्रतिदिन, उसको आप यूज़ करके आप बहुत ही अच्छा carry bag बना सकते हैं। आप देख सकते हैं इसमें एक कपड़े का यूज़ होगा और हमारे बोरी का, जो आप देख सकते हैं कि इसको बाहर भी आप अच्छे से ले जा सकते हैं। इसके अंदर बहुत सारे सामान हो गए और ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि ये waterproof आपका बन के तैयार होगा। सो चलिए इस carry bag को बनाने के लिए इसकी फुल वीडियो देखते हैं। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो सके। सो गाइस चलते हैं हम इस carry bag को बनाने के लिए। सो आप देख सकते हैं कि ये हमारी एक बोरी है चावल की, हमने ऊपर और नीचे से कट कर लिया है। ये हमारा अंदर की लाइनिंग का कपड़ा है, सो आप देख सकते हैं। और ये हमारा फ्रंट आगे का कपड़ा है, ये भी दो पार्ट में है जो कि आप देख सकते हैं। इसकी कटिंग मैंने कर चुकी है। सो आप देख सकते हैं इसकी लंबाई लेंथ आप देख सकते हैं ट्वेंटी थ्री है और इसकी चौड़ाई है बाईस इंच। सो जैसे ये है वैसे ही हमारे लाइनिंग का भी कपड़ा चौड़ाई और लंबाई होगा। सो आप इसका भी नाप देख सकते हैं, इसका भी मेज़रमेंट देख सकते हैं। मैंने इसको फोल्ड में फोल्ड में करके रखा हुआ है इस कपड़े को। सो ये देख सकते हैं कि ये बोरी है, मैंने ऊपर नीचे से कट किया था, अब इसको दोनों को अलग कर लिया है। जैसे ही हमारी लाइनिंग और मेन फैब्रिक का चौड़ाई और लंबाई है, सो हमें इस बोरी को भी हमने सेम कट कर लेना है। सो आप देख सकते हैं। सो इसको हम लोग अंदर की तरफ रखेंगे, इस पर हम लोग मेन फैब्रिक लगाएंगे और पीछे की तरफ से लाइनिंग का कपड़ा लगाएंगे। सो गाइस आप देख सकते हैं कि हमने मेन फैब्रिक रख लिया है, फिर बोरी रख ली है। अब इसके ऊपर हमने एक लाइनिंग का कपड़ा ऐड कर लेना है। सो आप देख सकते हैं ये हमारा अच्छे से ऐड हो चुका है। अब इसको हम लोग को चारों तरफ से स्टिच कर लेना है। सो आप देख सकते हैं हमने चारों तरफ से स्टिच किया है। इसमें बीच में लाइनिंग भी एक दे दी है सिलाई की, ताकि कपड़ा हमारा इधर से उधर ना हो। आप चाहे तो इसमें और भी सिलाई अच्छे से कर सकते हैं ताकि और अच्छी डिज़ाइन बन के तैयार हो जाए। सो आप देख सकते हैं कि ये हमारा अच्छे से रेडी हो चुका है। सो अब इसको हम लोग लंबाई की तरफ से स्टिच कर लेंगे दोनों तरफ और चौड़ाई की तरफ से स्टिच कर लेंगे। सो आप देख सकते हैं तीन तरफ से हमने स्टिच कर लेना है, एक तरफ से इस कपड़े को ओपन रखना है। सो हमने तीन तरफ से सिलाई कर ली है। अब हमें नीचे कॉर्नर की तरफ फोर इंच चौड़ाई और फोर इंच लंबाई, चार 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 इंच की चौड़ाई लंबाई लेके एक बॉक्स की तरह तैयार करना है और इस बॉक्स को दोनों तरफ से निशान लगा के कट कर लेना है। सो आप देख सकते हैं कि हमारे दोनों तरफ से बॉक्स बन के तैयार हो चुके हैं। अब इस कपड़े को हम लोग कट कर लेंगे अच्छे से। ये बहुत हार्ड हो गया है, सो इसको हम लोग बहुत आराम से इस बॉक्स को कट करके निकालेंगे। सो गाइस आप देख सकते हैं कि हमारा एक तरफ कट हो चुका है। अब हम इसको दूसरी तरफ कट कर लेंगे। सो आप देख सकते हैं कितनी ही अच्छे से कट चुका है। अब इसको हम लोग तिरछा पकड़ के इसकी एक सिलाई लगा लेंगे दोनों तरफ।
और ऊपर से हमें पट्टी लगा लेना है। सो आप देख सकते हैं कि हमारी दोनों तरफ से सिलाई अच्छे से लग चुकी है। सो गाइस, आप देख सकते हैं कि ये हमारा पट्टी का कपड़ा है। सो गाइस, इसकी चौड़ाई देख सकते हैं कि आप चार इंच चौड़ाई है और लंबाई आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी फाइव है। सो इसको हम लोग ऊपर की तरफ हैंडल बनाने के काम में आएगा और इसकी चौड़ाई के लिए भी हमें ऐसे ही कपड़ा चाहिए। सो आप देख सकते हैं। सो चलिए इसको हम लोग तैयार कर लेते हैं। सो गाइस, आप देख सकते हैं कि ये हमारी चारों तरफ से पट्टी तैयार हो चुकी है और ये हमारी हैंडल वाली पट्टी है। इसको आप देख सकते हैं कितना चौड़ा आप लोग आप लोग को रखना है। सो अब इसकी लंबाई हम लोग चेक कर लेते हैं। सो आप देख सकते हैं कि इसकी लंबाई हमारी ट्वेंटी सिक्स है। आप चाहे तो इसको कम और ज़्यादा रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अब इसको हम लोग सीधा कर लेते हैं। सो आप देख सकते हैं कि ये थैला हमारा कैरी बैग बन के रेडी हो चुका है। नीचे आप देख सकते हैं कि अच्छे से सामान रखने के बाद हम लोग इसको स्टैंड कर सकते हैं। सो अब इसको हम लोग सेंटर से ले लेते हैं और इसको बीच में हम लोग निशान लगा लेंगे अच्छे से। सो आप देख सकते हैं कि इसकी चौड़ाई हमारी कितनी फुल है। फुल चौड़ाई हमारी ट्वेंटी इंच है। सो अब इसको हमें बीच से सात इंच पे एक यहाँ से निशान लगाना है, दूसरी इस कॉर्नर से सात इंच पे निशान लगा लेना है। सो आप देख सकते हैं दोनों ही निशान लग चुके हैं और बीच में भी हमारे सिक्स इंच और सेवन इंच के बीच का निशान है। आप देख सकते हैं कि इस हैंडल को हम लोग को इस तरीके से लगाना है, नीचे की चौड़ाई और लंबाई लेते हुए। सो गाइस, दोनों ही पट्टी ऐसे ही दोनों सेंटर से लगा लेंगे। सो आप देख सकते हैं कि इसको हम लोग नीचे की लंबाई कितनी लेनी है। नीचे हम लोग को चार इंच से इसकी लंबाई को ऐड कर लेना है ताकि थैला हमारे हाथ में अच्छे से आ सके। सो गाइस, प्रॉपर तरीके से हम लोग का निशान लग चुका है। अब हम लोग इसको स्टिच कर लेंगे। सो सो गाइस, आप देख सकते हैं कि हमारा हैंडल लग के तैयार हो चुका है। ये कैरी बैग पूरी तरीके से अच्छे से फिनिश हो गई है, बन के तैयार हो चुकी है। इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा स्पेस है। इसके नीचे का पार्ट देख सकते हैं कि कितने ही अच्छे से बन के तैयार हो चुका है ताकि आपका सामान रख कर आप ज़मीन में अच्छे से रख सके। सो आपको बहुत ही अच्छा और यूज़फुल कैरी बैग बन के तैयार होगा आप ही के घर में और पुराने कपड़े और पुराने सामान से। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को मेरे लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। सो गाइज़, अगर वीडियो पसंद आती है और कैरी बैग बहुत ही आपको यूज़फुल लगती है तो प्लीज़ मेरे कमेंट डाउन में आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। आई होप कि मैं अगली वीडियो इससे भी बेहतर बना के आपको दिखाऊं। सो मेरी वीडियो को अच्छे से फुल वीडियो को चेक करिएगा, चेकआउट करिएगा मेरे चैनल को। सो अगली वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़।